अब क्लियर हो गया, ठीक हो गया ना। अब मैं बताता हूँ कि एक तो ये आपके अंदर Glucose इस तरह बन रहा है, एक्स्ट्राऑर्डिनरी कंसेप्ट दे रहा हूँ, जो भी बंदा एफएससी को उठा के देखेगा ना उसको सारा चैप्टर आ जाएगा। अच्छा, मैंने बताया एक तो Glucose बना इस तरीके से, ठीक है। अब जो रोशनी की मौजूदगी में रिएक्शन हो रहे होते हैं उनको हम कहते हैं लाइट रिएक्शन। क्या? जो रोशनी की मौजूदगी या गैर मौजूदगी में हो उनको कहते हैं डार्क रिएक्शन, इनको कहते हैं कैल्विन साइकिल। बच्चों आवाज़ मेरी क्यों कम हो रही है? होनी चाहिए कैल्विन साइकिल, ठीक है। अब सुने, लाइट रिएक्शन का काम है ऑक्सीडोरिडक्टेजेस यानी NAD H two plus FAD H two देना प्लस एटीपी बनाना, और यही एटीपी आगे आगे प्रोसेस चलाता जाएगा। जबकि कैल्विन साइकिल में क्या फ़र्क है, डार्क रिएक्शन में क्या फ़र्क है? आप कहते हैं ना कि कैल्विन साइकिल के अंदर एटीपी तो नहीं बन रहा, वो तो मुफ्त खोरा एम ही एटीपी इस्तेमाल किए जा रहा है, तो ये क्यों है? कैल्विन साइकिल की बात कर रहा हूँ, उसका जवाब मैं देता हूँ बच्चों। CO2 एंटर होगी साइकिल में, ठीक है, ये बनाएगा फास्फोग्लाइसरेट, फास्फोग्लाइसरेट बनाएगा ग्लाइसरल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट, समझते जाएं। फिर इधर ये are you B भी रीजनरेट हो जाता है, रूबिस्को राइबुलोज बाईफॉस्फेट रीजनरेट हो जाता है। क्यों? क्योंकि ये दुनिया में सबसे ज़्यादा पाया जाने वाला एंजाइम है जो सी ओ टू को फिक्स करता है। इसको रीजनरेट करना ज़रूरी है ताकि दोबारा हवा में चला जाए। अब ये जो ग्लाइसरल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट बना, ये थ्री कार्बन शुगर है ना, यही रिएक्शन दोबारा चलेगा, फिर थ्री कार्बन शुगर बनेगी। तो जब दो थ्री कार्बन आपस में जुड़ेंगी तो ये क्या बनाएगी, सिक्स कार्बन शुगर फ्रुक्टोज। और मैंने कल पढ़ाया था कि फ्रुक्टोज और Glucose आपस में आइसोमर हैं। फ्रुक्टोज और Glucose आपस में आइसोमर हैं। फ्रुक्टोज जब ज़रूरत पड़ेगी, फ्रुक्टोज फ्रूट शुगर तो फ्रूट शुगर ही बनता रहेगा। जब जिस्म को Glucose की ज़रूरत पड़ेगी ये अपने आइसोमर Glucose में चेंज हो जाएगा। फिर जिस्म कहेगा कि मुझे मेरे ब्रेन सेल्स को गैलेक्टोज चाहिए तो वो गैलेक्टोज में कन्वर्ट हो जाएगा। ठीक है, यानी कैल्विन साइकिल का काम है थ्री कार्बन शुगर्स के ज़रिए क्या जनरेट करना, सिक्स कार्बन शुगर्स। फिर यही सिक्स कार्बन शुगर आगे फाइव कार्बन शुगर में, फोर कार्बन शुगर्स में भी कन्वर्ट होती रहती हैं और जिस्म की ज़रूरत पूरी करती रहती हैं।
कंसेप्ट क्लियर हो रहे हैं आप सब लोगों के? समझ आ रही है? अब ये साइकिल चलाता कौन है बच्चों? सुने, ये है सूरज, ये सूरज पड़ेगा फोटो सिस्टम टू पे, ये है photo system two. Photo system two के ऊपर जब रोशनी पड़ेगी तो ये इलेक्ट्रॉन को एक्साइट करती है, ऐसे इलेक्ट्रॉन जंप करता है, और लाइट पड़ती है और जंप करता है, और लाइट पड़ती है और जंप करता है, और लाइट पड़ती है और जंप करता है। जब जंप करते करते इधर पहुंचता है तो इधर इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर इसको एक्सेप्ट कर लेता है, एक्सेप्ट करके इसको फ़ौरन ट्रांसफ़र कर देता है आगे, वो ट्रांसफ़र कर देता है आगे, वो ट्रांसफ़र कर देता है आगे, वो ट्रांसफ़र कर देता है आगे, इधर आ जाता है फोटो सिस्टम वन। अब पीछे से लाइट पड़ती जा रही है, इलेक्ट्रॉन एक्साइट होते जा रहे हैं, इधर इलेक्ट्रॉन होल क्रिएट हो रहा है, उसको भी तो फिल करना है ना, तो और इलेक्ट्रॉन्स आके इसकी जगह ले लेगा, फिर ये ऐसे जंप करता हुआ आगे आता जाएगा। फोटो सिस्टम वन क्या करेगा, इसको एक्सेप्ट करके फिर ऊपर जंप करा देगा अगले इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर के पास। ठीक है, अब जब यहाँ पे प्राइमरी इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर ये एक्सेप्ट करेगा और अगर पीछे से एटीपी की कंसंट्रेशन है बहुत ज़्यादा, यानी कॉन्टीन्यूसली बन रहा है एटीपी, तो ये रिएक्शन ऐसे चलता रहेगा, यानी जी बनता रहेगा ऐसे ना। अब जब पीछे से एटीपी की कंसंट्रेशन हो जाती है कम, तो जाहिर बात है नैड एच टू की कंसंट्रेशन बढ़ जाती है क्लोरोप्लास्ट में। फिर ये साइकिल क्या होता है, फेरिडॉक्सिन से वापस इधर आ जाता है और ऐसे साइकिल चलता रहता है। इसको कहते हैं साइक्लिक फास्फोरिलेशन। फिर जब पीछे से एटीपी कंसंट्रेशन बढ़ जाती है, यानी कैल्विन साइकिल ने एटीपी दे दी, कैल्विन साइकिल ने Glucose बना दिया, Glucose चला गया ग्लाइकोलाइसिस में, उसने एटीपी दे दिए, फिर ये साइकिल ऐसे जी स्कीम में आ जाता है। ठीक, अब समझ आ गई आप लोगों को? अच्छा जी, बाकी लोग भी बताएं। अब आपको पल्ले पड़ रही होंगी कि ये चीज़ें क्या हैं। इधर देखें, ठीक है, देखें लाइट पड़ी, ये मैं नहीं, मेरे नॉलेज से आपको अंदाज़ा हो रहा होगा मैं इन चीज़ों को कुछ भी नहीं समझता, मैं नहीं फॉलो करता एफएससी को, ठीक है, लेकिन आप लोगों के तसल्ली के लिए, आप लोगों के कंसेप्ट्स के लिए मैं आपको बता रहा हूँ कि चीज़ें एक्सप्लेन कैसे करनी है। इलेक्ट्रॉन आया, सॉरी लाइट पड़ी, जंप हुआ, आगे यहाँ पे दोबारा पीछे से लाइट आ रही है, क्लोरोप्लास्ट में एटीपी है ज़्यादा, ठीक है, तो ये रिएक्शन ऐसे चलता रहेगा, जी बनाता रहेगा। जब रिएक्शन नहीं होगा, यानी क्लोरोप्लास्ट में नैड एच टू की कंसंट्रेशन बढ़ गई है, अब NAD H two direct ATP का सोर्स तो नहीं है ना, तो क्या होगा, फिर यहाँ से ही इलेक्ट्रॉन फेरिडॉक्सिन के पास आके साइटोक्रोम कम्प्लेक्स के पास आके बेचारा ऐसे ही घूमता रहता है, और इसको कहते हैं साइक्लिक फास्फोरिलेशन। इसमें एनर्जी कम मिलती है। क्लियर हो गया, समझ आ गई? ये देखें जी बन रहा है, ठीक हो गया जी। अब मैं आगे बता रहा हूँ कि ये क्या है, इधर देखें, अब इधर देखें, यहाँ पे ही समझ लें बच्चों, इधर ही समझ लें। ये है फोटो सिस्टम टू, फोटोन पड़ा इसके ऊपर, क्या लाइट, फोटोन। जब फोटोन पड़ा, इसने इलेक्ट्रॉन ट्रांसफ़र कर दिए साइटोक्रोम कम्प्लेक्स को, ठीक है, उसने दे दिए फेरिडॉक्सिन को, यानी ये डायाग्राम बनी हुई है और ये है, ये साइकिल बना हुआ है, दोनों चीज़ें एक ही हैं। अब जब यहाँ पे ये आ जाएगा फोटो सिस्टम वन के पास, तो फिर यहाँ पे ये, ये जो प्रोसेस हो रहा है नेट रिडक्टेज, यहाँ पे ये वाला प्रोसेस होगा। यहाँ तक आपको समझ आ गई। अब ये वाला जो प्रोसेस है ये है मेरा काम आपको समझाना। अब मैं अपने काम की तरफ आता हूँ, केमियोस्मोसिस की तरफ। ये है मेम्ब्रेन। अब केमियोस्मोसिस पंप किस तरह काम करता है देखें, ग्लाइकोलाइसिस के अंदर एटीपी जो है एडीपी में कन्वर्ट हुई ना शुरू में, जो हम दो फॉस्फेट लेते हैं। अब इस एटीपी को वापस एटीपी में तो कन्वर्ट करना है, और नेड एच टू को, नेड एच को वापस नेड एच टू में तो कन्वर्ट करना है ना, क्योंकि ये हाइड्रोजन भी हमारे काम आनी है और फॉस्फेट भी हमारे काम आने हैं, एटीपी। अब अल्लाह ताला ने मेम्ब्रेन के अंदर एक छोटा सा पंप लगा रखा होता है इस तरह, ठीक है, दुनिया वाला ही पंप है ये। जैसे मोटर पंप है ना, हम स्विच लगाते हैं और करंट आता है और मोटर रूटर अंदर से घूमता है, सेम वही प्रोसेस। इधर होता है हाइड्रोजन ग्रेडियंट, यानी इधर बहुत सारे हाइड्रोजन फिर रहे होते हैं। अब सुने, इस पंप को कौन चलाता है? और मेम्ब्रेन के इस तरफ फिर रहे होते हैं एडीपी, जो इस्तेमाल हो चुके होते हैं बेचारे, ठीक है, और इधर फिर रहे होते हैं फॉस्फेट, इनऑर्गेनिक फॉस्फेट।
अब इन दोनों को आपस में मिलाने वाला प्रोसेस कैसे होता है? इधर फोटोन आता है, ये हाइड्रोजन आके इधर ऐसे लगता है, इसका ये फेस जो है वो दबता है, जिसकी वजह से ये नीचे वाला फेस है ना, ये ऐसे घूमता है, ऐसे। जब ये घूमता है तो ये एटीपी इस एटीपी इसके इस साइड पे अटैच होता है और फॉस्फेट यहाँ से अटैच, इस तरफ अटैच होता है और इनके घूमने की वजह से एटीपी और एटीपी ऐसे मिलते हैं और एटीपी बन जाता है। इस प्रोसेस को कहते हैं केमी ऑस्मोसिस। दोबारा रिवाइज कर दूं? दोबारा रिवाइज कर दूं? दुनिया के अंदर जो हम पंप चलाते हैं ना, इधर जाके मोटर चलें, माशाल्लाह समझ आ गया, तो अब दोबारा समझ लें, ठीक है। हाइड्रोजन फिर रहे हैं बहुत सारे मेम्ब्रेन के एक तरफ, ठीक। अब ये हाइड्रोजन लगेंगे इसके इस फेस पे, इस फेस पे जैसे ये लगेंगे ना तो इनके ग्रेडियंट की वजह से इसका ये वाला फेस ऐसे घूमेगा ऐसे, यानी ये देख लें, ये मेरा हाथ एक फे, एक फेस है, ये दूसरा, ये ये समझ लें कि ये एटीपी है, ये एडीपी है, ये एक फॉस्फेट है। मेरा ये ये हाथ जो है ऐसे घूमेगा और इन दोनों को आपस में मिला देगा। अब देखें ये एटीपी बन गया और ये एटीपी बन के वापस सेल के पास चला जाएगा और सेल इसको इस्तेमाल कर लेगा, ठीक। समझ आ गई? अब ये डायग्राम की तरफ आए, कैल्विन साइकिल, इधर देखें ज़रा, कैल्विन साइकिल समझें, लाइट रिएक्शन और इसका डार्क रिएक्शन का आपस में क्या ताल्लुक है। देखें थ्री कार्बन शुगर बन रही है, थ्री कार्बन शुगर इकट्ठे होके सिक्स कार्बन शुगर बना रही हैं, सिक्स कार्बन शुगर मिल के starch बना रहे हैं। Starch जो है वो आगे स्टोरेज हो रहा है, अमाइनो एसिड बन रहे हैं, फैटी एसिड बन रहे हैं। अब कैल्विन साइकिल की सबसे बड़ी इंपॉर्टेंस ये है, लिख लें कि ये जो है अमाइनो एसिड metabolism को आपस में मिलाता है, metabolism को, फैटी एसिड metabolism को मिलाता है, ग्लाइकोलाइसिस को इनके साथ जोड़ता है, सुक्रोज को एक्सपोर्ट करता है। लेकिन इसको चलाने वाला कौन है? ये वाला लाइट रिएक्शन। ये देखें लाइट पड़ रही है, पानी आ रहा है, ठीक है, नेट पी कन्वर्ट हो रहा है नेट पी एच में, एटीपी कन्वर्ट हो रहा है, फॉस्फेट मिल के आ रहे हैं एटीपी में, ये जा रहे हैं डार्क रिएक्शन में और डार्क रिएक्शन चल रहा है। किस तरह चल रहा है? सबसे पहला स्टेप carbon dioxide fixation.
Carbon dioxide fix होके क्या बनाएगी? फास्फोग्लाइसरेट। ठीक है, अब ये वाला स्टेप starch बनने वाला, और अब आगे हमने राइबोलोज बाइफॉस्फेट को क्या कराना है? रीजनरेट, ताकि हवा में ये मौजूद रहे। ऐसा ना हो कि ये एंजाइम हम मुका दें और carbon dioxide आगे फिर फिर के वापस चली जाए, साइकिल रुक जाएगा। अब यही राइबोलोज बाइफॉस्फेट जो है, यही जो है वो रुबिस्को को कार्बन, रुबिस्को जो है वो carbon dioxide को फिक्स करा देता है, और इस तरह आपका कैल्विन साइकिल चलता रहता है। यानी ये एनर्जी सोर्सेज किससे लेता है? लाइट रिएक्शंस से। समझ आ गई? अब ग्लाइकोलाइसिस करवा दूं?